Hi, this is Manish Sharma, welcome to my YouTube channel. So ये वीडियो में हम लोग एनालिसिस करेंगे Nifty एंड BankNifty कल के ट्रेडिंग सेशन में क्या क्या लेवल्स पॉसिबल है। उसके पहले हम लोग Telegram Channel के मैसेजेस देख लेते हैं। आज मॉर्निंग में खुलते ही अराउंड 9:30 के आसपास हम लोगों ने BankNifty में कॉल सेल दिया था, क्योंकि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि 34,200 तक का टारगेट पॉसिबल है और 34,298 का हाई बनाने के बाद में BankNifty में शार्प फॉल हमें देखने मिला। जो पहला कैंडल था 15 मिनट के चार्ट पे सिर्फ वही पॉजिटिव था, सेकंड कैंडल से हमें फॉल देखने स्टार्ट हो गया, इसलिए हम लोग ने BankNifty में कॉल सेल दिया था। इसमें काफी अच्छा पैसा आया। दो ट्रेड दिए थे, डिविस लैब और बजाज ऑटो। बजाज ऑटो में प्रॉफिट आया, डिविस लैब में स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ है। और यहाँ पर दो ऑप्शंस के बाइंग भी ट्रेड दिए थे, 34,000 का कॉल बाय दिया था और 33,200 का पुट बाय दिया था। 75 में मैंने कॉल बाय दिया था, 95 तक जाके आया। और ये जो मैंने पुट बाय दिया था इसमें 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ। 45 में बाय दिया था, 25 का हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ। और उसके बाद मैंने एक मैसेज किया था सवा एक बजे के आसपास, done for the day, it's a volatile now, already made decent profits. हम लोगों ने जो मॉर्निंग में कॉल सेल किए थे उसमें काफी अच्छा प्रॉफिट आ चुका था और उसके बाद डेटा के हिसाब से लग रहा था कि अब ये वॉलेटाइल हो जाएगा, इसलिए पहले ही मैंने मैसेज डाल दिया था कि वॉलेटाइल हो सकता है और ट्रेड आज के दिन में हम लोग अब नहीं लेने वाले, इसलिए मैंने पहले ही मैसेज दे दिया था डन फॉर द डे। अब हम लोग एनालिसिस करते हैं कल के सेशन में क्या क्या लेवल्स पॉसिबल है। यहाँ पर इसने काफी अच्छा एक कप पैटर्न बना दिया BankNifty ने डेली चार्ट पे। और आज का जो कैंडल है ये डोजी कैंडल है। डोजी कैंडल मतलब न्यूट्रल कैंडल होता है, इसका मतलब ये है कि व्यू अभी क्लियर नहीं है, लेकिन इसका जो हाई लो है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसका हाई लो आप नोट डाउन कर लेना, 34,300 एंड 33,270। ये कैंडल का हाई लो आप मार्क कर लेना, क्योंकि ये कैंडल का हाई लो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा आने वाले ट्रेडिंग सेशन में। हजार पॉइंट का रेंज है, हो सकता है हमें एक दो कैंडल साइडवेज देखने मिले, लेकिन अगर ये कैंडल का हाई क्रॉस करता है तो आपको बाइंग की तरफ ज्यादा ध्यान देना है। 34,300 के ऊपर और एक अपसाइड मोमेंटम हमें देखने मिल सकता है, और अगर 33,270 ब्रेक करता है प्रॉफिट बुकिंग फॉल हमें देखने मिल सकता है। तो अभी फिलहाल जो व्यू है वो साइडवेज है, रेंज बाउंड है, ये 1000 पॉइंट की रेंज में रह सकता है BankNifty। ये जो रेजिस्टेंस है एग्जैक्टली इसी लेवल के आसपास रेजिस्टेंस लिया BankNifty ने, उसके बाद हमें शार्प फॉल देखने मिला। यहाँ पर अगर आप देखो पहला कैंडल जो था वो ग्रीन कैंडल था, उसके बाद सेकंड कैंडल हमें रेड देखने को मिला और यहाँ पर हम लोग ने एग्रेसिवली कॉल सेल किए थे 34,200 के कॉल, 34,300 के कॉल, 34,400 के कॉल और 34,500 के कॉल। ये चारों स्ट्राइक प्राइस के कॉल हम लोग ने एग्रेसिवली शॉर्ट किए थे। ये हमारे मेंटरशिप के व्हाट्सएप ग्रुप में भी हम लोगों ने मॉर्निंग में मैसेज कर दिया था सुबह 9:30 बजे ही कि आज आपको कॉल सेल करना है। Nifty में भी हम लोगों ने कॉल सेल किए थे 15,050, 15,100 और 15,000 के कॉल एग्रेसिवली हम लोगों ने कॉल सेल किए थे। तब हमें कॉल में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट आ रहा था और उसके बाद हम लोगों ने स्क्वायर ऑफ किया 33,500 के आसपास, जब BankNifty ने यहाँ पर लो बनाया, क्योंकि 33,500 के आसपास एक सपोर्ट लेवल था।
तो वहाँ पर हम लोग ने कॉल का पोजिशन जो है वो स्क्वायर ऑफ किया, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट आया कॉल्स में। अब अगर आप देखो BankNifty एक रेंज में फंस चुकी है, यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो लेवल है एग्जैक्टली यहाँ पर इसने सपोर्ट का काम किया। तो 33,200 के आसपास अच्छा खासा सपोर्ट है BankNifty में और 34,200 के आसपास अच्छा खासा रेजिस्टेंस है BankNifty में। तो ये हज़ार पॉइंट की रेंज में BankNifty कंसोलिडेट हो आने वाले ट्रेडिंग सेशन में और एक दो दिन मुझे लग रहा है थोड़ा सा साइडवेज मूवमेंट हो सकता है, लेकिन ये लेवल्स पे आपको ध्यान देना पड़ेगा। अगर 34,300 क्रॉस करता है तो एक अपसाइड मोमेंटम हमें देखने मिल सकता है वापस, और अगर 33,200 ब्रेक करता है तो यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन तोड़ सकता है और एक शार्प फॉल हमें देखने मिल सकता है। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन बन रहा है और 33,200 के नीचे एक बड़ा फॉल हमें देखने मिल सकता है। अब हम लोग Nifty एनालिसिस करते हैं। Nifty में अगर आप देखो ये लेवल के आसपास एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था 15,000 के आसपास और एग्जैक्टली Nifty ने यहाँ पर ही डबल टॉप बनाया, छोटा सा डबल टॉप बना है 15,000 के लेवल के आसपास। इसमें भी आज का कैंडल जो है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि काफी हाई वॉलेटाइल कैंडल था ये। का हाई और लो आप मार्क कर लेना। 14,800 के नीचे बड़ा फॉल हमें देखने मिल सकता है वापस, प्रॉफिट बुकिंग फॉल हमें देखने मिल सकता है। और अगर 15,000 के ऊपर जाता है तो वापस हमें एक अपसाइड मोमेंटम देखने मिल सकता है। 15,200 300 तक भी लेवल्स पॉसिबल है। आने वाले ट्रेडिंग सेशन में मुझे लगता है 15,000 से लेके 14,800 ये 200 पॉइंट की रेंज में एक दो दिन Nifty कंसोलिडेट कर सकता है, क्योंकि आज का जो ट्रेडिंग सेशन था उसमें रेंज काफी बड़ा था, सेकंड हाफ में काफी ज्यादा वोलेटिलिटी हमें देखने मिली है। एक दो दिन मुझे लगता है थोड़ा सा साइडवेज मूवमेंट हमें देखने मिल सकता है। Nifty में अगर आपको शॉर्ट की तरफ ज्यादा ध्यान देना है तो यहाँ पर यह ट्रेंड लाइन तोड़ना चाहिए, तभी हम लोग इसको शॉर्ट करेंगे, जो कि 14,850 के नीचे ट्रेंड लाइन ब्रेक कर सकता है। तो 14,850 के नीचे जाता है अग्रेसिवली शॉर्ट पोजीशंस बना सकते हैं Nifty में। 50-60 पॉइंट का स्टॉप लॉस रखना, उससे ज्यादा स्टॉप लॉस मत रखना। और यहाँ पर आप देख सकते हो ये एग्जैक्टली इसने डबल टॉप यहाँ पर बनाया है। 15,000 के लेवल के ऊपर अगर जाता है, क्लोजिंग देता है, सस्टेन करता है, तो एक अच्छा खासा अपसाइड मोमेंटम हमें देखने मिल सकता है। सो ये 200 पॉइंट के रेंज में एक बार मार्केट फंस चुका है। कल के सेशन में हमें ओपनिंग देखना पड़ेगा, कहाँ पर ओपन हो रहा है मार्केट, कहाँ पर ओपन हो रहा है Nifty. 14,850 के नीचे अगर जाता है तो हम लोग शॉर्ट पोजीशंस ले सकते हैं Nifty में। 15,000 के ऊपर अगर जाता है तो हम लोग बाइंग पोजीशन ले सकते हैं Nifty में। आपको ये लेवल्स पर ध्यान देना पड़ेगा और ये लेवल्स के हिसाब से आपको ट्रेड लेना पड़ेगा। अगर कुछ भी लाइव मार्केट में चेंजेस हुआ तो मैं आपको Telegram चैनल में अपडेट कर दूंगा। Telegram चैनल का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हो। Telegram चैनल में आपको ऑप्शंस बाइंग के ट्रेड्स भी मिलते हैं, ऑप्शन सेलिंग के ट्रेड्स भी मिलते हैं और कैश लेवल इंट्राडे ट्रेड्स भी मिलते हैं, जिसमें आप इंट्राडे में 2 से 3 हज़ार रुपया कमा सकते हो। और अगर आपको लाइव मार्केट में ओपन ट्रेड डेटा एनालिसिस सीखना है, ALGO TRADING सीखना है या ऑप्शन स्ट्रैटेजी सीखना है तो आप हमारे कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हो। और आज के दिन का जैसा मार्केट है उसमें मैं आपको यही एडवाइस करूंगा कि डेरिवेटिव ओपन इंटरेस्ट एनालिसिस सीखो और ये डेटा एनालिसिस को आप चार्ट के साथ कंबाइन करके ट्रेडिंग करो। काफ़ी ज़्यादा क्लियर व्यू समझ में आएगा और आपको ये भी समझ में आएगा कि आप वॉलेटाइल हो सकता है या फिर आप ट्रेंडेड हो सकता है। ओपन इंटरेस्ट का डेटा प्लस चार्ट, ये दोनों चीज़ आप कंबाइन करके अगर आप ट्रेडिंग करोगे तो उसमें आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिल सकता है और एक क्लियर व्यू के साथ में आप ट्रेडिंग कर सकते हो। इसका भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है और मोबाइल ऐप का भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और अगर आपको वीडियो और एनालिसिस अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। Thanks lot for watching the video. See you in the next video.